प्रणाम, नमस्कार। बहुत स्वागत है आपका उस कार्यक्रम में जिसका नाम है हे प्रभु आनंददाता। और आज इस कार्यक्रम में हम जिस विषय पर बात करेंगे वो विषय तो बहुत महत्वपूर्ण है ही, जैसे कि इस कार्यक्रम का ऐसा कौन सा विषय है जिसे लेकर आप ये कह सकें कि वो महत्वपूर्ण नहीं है। लेकिन कुछ विषय ऐसे होते हैं जिनको सुनने से, जिनको समझने से अगर जरा सी भी चूक हो जाए तो कई भ्रम भी उत्पन्न होते हैं। आज हमें एक कवि हृदय व्यक्ति जो खुद भी कविताएं लिखते रहे हैं, श्याम स्पंदन, इनका ये हमको व्हाट्सएप मैसेज मिला है और ये बिहार के आरा में रहते हैं और कहीं से इनको हमारे कार्यक्रम का लिंक मिला तो इन्होंने पता करके फिर इस कार्यक्रम को नियमित देखना शुरू किया, कभी यूट्यूब पर कभी टेलीविज़न पर। इन्होंने हरिवंश राय बच्चन की एक कविता के मर्म को समझना चाहा है। इन्होंने कहा इसको लेकर हम मेरी मित्रों के बीच में चर्चा हुई तो सबने अपने अपने अर्थ निकाल लिए। जैसे चार वो व्यक्ति हैं जिनकी कहानी हमने पढ़ी है बचपन में कि उनकी आंखों पे पट्टी बांध दी गई और एक हाथी को स्पर्श करने के लिए कहा गया तो किसी ने कहा ये हाथी के पैर छूकर ये एक बड़ा खंभा है, किसी ने पूंछ को छूकर कहा रस्सी है, सूंड को छूकर किसी ने कोई और बात कही। तो इन्होंने कहा हरिवंश राय बच्चन अपनी एक कविता में कहते हैं कि पाप हो या पुण्य हो, कुछ भी किया नहीं मैंने आधे हृदय से। अब मित्रों का ये कहना था, उसमें कुछ कहा कि साहब ये बिल्कुल ठीक बात है, जीवन में दुविधा नहीं रहनी चाहिए, पाप और पुण्य के भेद में पड़कर जीवन को क्यों झमेले में डाला जाए, आप जो कर रहे हो वो अच्छा ही कर रहे हो, यही मानो। अब इनका ये भी कहना है कि इसका अर्थ ये भी है कि कुछ अधर्म और अनीति हो रही है, जैसे अभिमन्यु को घेर कर मारा गया तो कौरव तो यही सोच रहे थे कि बहुत बढ़िया, हमारा तो धर्म का पक्ष ही यही है, नहीं तो ये युवक तो तबाही मचा देगा। पाप हो या पुण्य हो, कुछ भी किया नहीं मैंने आधे हृदय से, इसका अर्थ क्या है? क्या इसका ये अर्थ है कि हर काम को समग्रता से करना चाहिए? पाप और पुण्य का फैसला कौन करता है, कौन कर सकता है? किसी के लिए हम प्रतिदिन चलते हैं, अब सनातन परंपरा हो या कुछ अन्य धर्म भी हैं, वो भी कहते हैं कि जीव हत्या नहीं होनी चाहिए। कुछ रिलीजन के फॉलोअर्स तो ऐसे हैं कि वो यही मान के कि अनेक सूक्ष्म जीव सूर्यास्त के बाद जो अदृश्य होते हैं, नहीं दिखते हैं, तो भोजन जल्दी कर लेते हैं।
कि कम से कम हमारी ज्ञात चेतना में तो कोई ऐसी घटना ना हो। फिर भी हम लोग चलते हैं प्रतिदिन सड़क पर, आते जाते, आप स्नान करते हैं, कई सूक्ष्म जीव बाथरूम में होते हैं और आप कई बार उनको बहते हुए देखते हैं जिनमें चींटे या चींटियां काफ़ी प्रमुख होते हैं और आप कुछ नहीं कर पाते। और कई बार आप लापरवाह भी हो जाते हैं कि मरने दो, मैं क्या करूं, क्या मैं रुक कर मीटिंग छोड़कर इन सारे चींटे चींटियों को जो काफ़ी बड़ी संख्या में कहीं बाहर का मार्ग दिखाऊं। तो पाप और पुण्य की परिभाषा बड़ी विचित्र सी है। हमें ऐसा लगता है कि और तय करने वाले समाज के ही ठेकेदार हैं, ईश्वर तो धरती पर आता नहीं कि ये पाप है और ये पुण्य है। कर्म फल से ये तय किया जाता है कि इनको बहुत अच्छा जीवन है तो इनके कर्म फल अच्छे होंगे, इनका नहीं है तो इनके अशुभ कर्म होंगे। लेकिन क्या जीवन को समग्रता में जीना ज़्यादा अच्छा है या पाप पुण्य के फेर में उलझना है? या जीवन को समग्रता में जिया आपने तो आप उत्तीर्ण हो गए? कई प्रश्न हैं मन में, लेकिन जवाब मैं नहीं दे सकता, मैं सिर्फ सवाल खड़े कर सकता हूँ। और जो हमारे श्याम स्वप्निल जी ने जो बात कही है, उनकी बात का भी उत्तर हमारे विद्वान वक्ता ही देंगे। जी, प्रोफेसर डॉक्टर सुरेंद्र बिहारी गोस्वामी जी, मानस मर्मज्ञ, भगवत गीता के अध्येता। जी,
आज आप अपनी व्याख्या करते समय और स्पंदन जी की बात करते हुए <clears throat> इतने सारे विषय ले आए हैं कि मुझे उसके चयन में समस्या बिल्कुल नहीं हो रही है, लेकिन मुझे लग रहा है इतने विषयों को एक साथ समायोजित करके एक विषय में बोलना, ये मैं अपना चिंतन कर रहा हूँ।
जी। समेटना। जी,
एक विषय जो मुझे इसमें लगा वो उसमें लगा कि आधे मन से काम किया है उन्होंने, कभी नहीं किया, जो भी किया वो पूरा किया, चाहे पाप किया चाहे पुण्य किया, आधे हृदय से नहीं किया।
पाप हो या पुण्य हो, कुछ भी किया नहीं मैंने आधे हृदय से।
दूसरा, आपने अपने आहार पर भी चिंतन कर दिया है। यहाँ पर आपका एक चिंतन जो है वो इस ओर भी इशारा कर रहा है कि लोग जो है भोजन करने में भेद कैसे रखते हैं कि किसी के लिए शाकाहार बढ़िया है, किसी के लिए मांसाहार बढ़िया है, यानी आपने विभाजन उसमें भी बना के रखा है।
जी, जी, मांसाहार बढ़िया,
और अंतिमतया आप अपनी प्रक्रिया को ले आए हैं पाप और पुण्य में कि कौन सा पाप है कौन सा पुण्य है।
हम्म, पुण्य है। जी,
मुझे लगता है कि इनके तीनों विषयों पर अपनी व्यापक चर्चाएं हुई है, लेकिन मैं अपनी चर्चा प्रथमतया इन तीनों में किसमें करूं, ये विस्मय मेरे पर है।
हम्म, हम्म,
तो आप उसको एक शॉर्ट लिस्ट करिए और आप बताइए आपको मैं किस विषय पर चर्चा।
हाँ हाँ, जी। पाप और पुण्य का भेद क्या जीवन में करना बहुत आवश्यक है या जीवन को पूर्णता में जीना आवश्यक है?
देखिए, आपने जो ये प्रश्न किया है, प्रश्न ये है कि भेद करने की आपको आवश्यकता क्यों पड़ रही है?
हम्म, हम्म,
क्या आप ऐसा कर कर बहिरंग तो नहीं अपने आप को प्रमाणित करना चाह रहे हैं प्रश्नकर्ता कि देखिए मैं पाप नहीं करता पुण्य करता हूं?
जी,
क्योंकि हमारे यहाँ प्रकृति ने हमारे शरीर में पाप और पुण्य के विभाजन करने की क्षमता केवल एक व्यक्ति को दी है, वो है स्वयं हम।
हम्म, हम्म,
हम जानते हैं कि कौन सा कृत्य पाप है, कौन सा कृत्य पुण्य है।
पुण्य है।
जो व्यक्ति कर्म प्रधान होकर जीवन में चलता है, कर्म एक कथा है, कथते ते कर्मा, वर्णित है कि एक मनुष्य को कौन कौन से कर्म करना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब उसमें से आप कर्म करने लगते हैं तो वो कर्तव्य कहलाने लगता है।
हम्म।
ध्यान रखिएगा, आपने अपना कर्म किया, कर्म कथते है, कहा गया है, वर्णित है कि एक मनुष्य को अपने जीवन में इतने कर्म करने चाहिए। जब आप कर्तव्य पथ पर चलते हैं और अपने कर्तव्य को नहीं करते हैं जो आपको करना चाहिए, तो वो पाप है।
तो क्या ये कविता कुछ ऐसी, हम उसकी मीमांसा ही कर रहे हैं?
नहीं, यदि आप इस कविता की मीमांसा करें तो इसमें मर्म है, इसमें गहराई है, इसमें गूढ़ता है।
जी। जी। क्योंकि आपने बड़ी सुंदर बात कही कि कर्तव्य पथ पर जो भी मिला ये भी सही वो भी सही।
देखिए, कर्तव्य पथ, जो, जो कर्तव्य पथ पर चला है, कर्तव्य किया आपने, तो कर्तव्य वही किया जो आपको करना चाहिए था।
अब यहाँ पाप पुण्य क्या है? जी। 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 अब वैसे हम जीवन में अगर किसी को ईश्वर ना करे, दुर्घटनावश भी किसी की मृत्यु हो जाए तो वो हत्या है, लेकिन एक सैनिक दूसरे ही देश के सैनिक पे गोली चलाता है, कर्तव्य पथ है।
एक बहुत अच्छी बात जिनवाणी में आती है।
जी।
जिनवाणी में एक अहिंसा का पालन करने वाले वीर सैनिक का नाम वर्णित है, मैं विस्मृत कर रहा हूं।
हम्म।
वो नित्य प्रति अहिंसा परमो धर्मा के सिद्धांत पर चलता है, वो महावीर के बताए हुए मार्ग पर चलता है, लेकिन वो युद्ध भूमि में जाकर उतनी ही क्रूरता के साथ युद्ध करता है। उससे किसी ने पूछा कि क्या ये हिंसा है? उसने कहा ये मेरा कर्तव्य है। कर्तव्य से विरक्त रहकर। तो बच्चन जी तो यहाँ कह रहे हैं कि एकाग्रता का परिचय दे रहे हैं कि मैं जो काम कर कर रहा हूं वो पूरे हृदय से कर रहा हूं, पूरे वेग से कर रहा हूं, मैं उससे विचलित नहीं हो रहा हूं, कहीं हट नहीं रहा हूं, पूरे मनोयोग से।
हाँ। और क्या वो ये ये भी इंगित कर रहे हैं कि पाप पुण्य तो समाज की विभाजन रेखा है जो अपनी सुविधा से वो गढ़ते रहते हैं?
ये भोक्ता और भोक्ता के मध्य की स्थिति है।
जी।
आप ध्यान रखिए, जिस व्यक्ति को युद्ध में हमने मारा है उस व्यक्ति का भी अपना एक परिवार है, उसकी अपनी एक व्यवस्था है।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब युद्ध की यदि हम बात कर रहे हैं तो जो मृत्यु को प्राप्त हो गया है वो अपने देश के लिए शहीद हो गया है, वो अपने देश के लिए शहीद हो गया और उसका वध जिसने किया है वो अपने देश का वीर हो गया है, क्योंकि उसका काम उसको मारना था।
हम्म। शहीद हो गया। हम्म।
पाप और पुण्य हमारे महज केवल समझ शक्ति का भेद है। हम दृष्टिपूतम समाश्रित्य वस्त्रपूतम प्रवेजले मनापूतम समाकार्य एतत् कार्य विचार्य। बहुत सारे वो कर्म जो आपकी नज़र में पुण्यमय हैं वो किसी की नज़र में पापमय भी हो सकते हैं। तो आप सापेक्ष और निरपेक्ष की स्थिति में मत विद्यमान रहिए।
बहुत सुंदर बात, बहुत अच्छी बात, अच्छी बात।
आप यदि सापेक्ष और निरपेक्ष की स्थिति में चले तो सर्वमान्य कर्म कौन ढूंढेगा?
कौन ऐसा संसार का कर्म ढूंढेगा? इसलिए तो तुलसी इसका शॉर्टेस्ट रास्ता निकालते हैं। वो कहते हैं परहित सरस धर्म नहीं भाई और पर पीड़ा नहीं सम अधिमाई।
हम्म। हम्म।
वो कहते हैं जब आप परमार्थ का कार्य कर रहे होते हैं तब आप पुण्य कर रहे होते हैं, वहां आपका स्वार्थ नहीं होता। और जब आप स्वार्थ का कार्य कर रहे होते हैं वहां पाप और पुण्य होने का भय विद्यमान होता है। तो इसका जस्टिफिकेशन कौन करेगा? आपका अंतर्चित्त, आपका अंतर्मन। जिस कार्य को करने से आपके मन में इस बात का बन, भास बना रहे कि आप गलत कर रहे हैं, वो ही पाप है। क्योंकि आपको मन तो चिल्लाकर पूरे वेग से कहता है, पूरी अनंतता के साथ कहता है, वो बताता है कि ये पाप है, ये पाप है। आप ध्यान रखिए, जिस पल अभिमन्यु का वध हो रहा था, ध्यान रखिए, वध होना पाप है और युद्ध में मारा जाना पुण्य है।
हम्म। हम्म। हम्म।
ध्यान रखिए, युद्ध में आप अपने शत्रु का संहार करते हैं लड़ते हुए तो वो पुण्य है, लेकिन युद्ध के कर्तव्यानुसार, और युद्ध का कर्तव्य क्या है? कर्म में विभाजित है। कर्म क्या कहता है कि भैया एक योद्धा से एक ही योद्धा लड़ेगा, एक योद्धा से दूसरा योद्धा नहीं लड़ेगा, एक को मिलकर के बहुत सारे लोग नहीं मारेंगे।
हम्म। हम्म।
चारों तरफ से जिसको वो ललकारेगा वो उसके युद्ध के लिए आएगा। महाभारत के युद्ध में जब भी किसी वीर ने किसी को ललकारा है वो ही युद्ध करने गया है। एक सैनिक से दूसरा सैनिक ही लड़ेगा। ये उस समय के उस काल के बने हुए युद्ध थे। रात्रि के बाद कोई प्रहार नहीं करेगा।
नहीं करेगा।
अश्वत्थामा ने द्रौपदी के सोते हुए पुत्रों को मारा था, ये पाप था जिसकी उसको सजा मिली। तो अभिमन्यु का चूंकि वध हुआ, सबने एक साथ मिलकर मारा, लक्ष्मण को मार दिया, उसके पुत्र को, दुर्योधन के पुत्र को, तो दुर्योधन को बदला बदला लेना था और राज आज्ञा से बंधे थे, उन्होंने कहा वध कर दो।
हम्म।
अब जब वध किए तो जितने भी वध करने वाले लोग थे वो इसके परिणाम से परिचित थे।
हम्म।
वहां पर उनके द्वारा किया हुआ वो सारे कार्य जो इन पर भारी थे, वो सारे एहसान जिसको आप शब्द का उपयोग कर लें, वो भारी थे, तो उन्होंने अपना कर्म किया। लेकिन द्रोण भी जानते थे कि ये पाप है, कर्ण भी जानते थे कि ये पाप है, दुर्योधन भी जानता था कि ये पाप है। तो क्यों जानते थे वो? किसी ने कहा थोड़ी एक दूसरे से। लेकिन जब हम पूछते हैं किसी से, क्यों मैंने ठीक किया ना, क्यों मैंने ठीक किया ना, आप संशय में हैं। तो ये संशय जहां आपके अंतर्मन में है, वहां आपके सुकर्म नहीं है, वहां आप अपने कर्म के प्रति संदिग्ध हैं। और बच्चन जी कहते हैं कि पूरे हृदय से, हृदय शब्द का उपयोग किया उन्होंने, मन का नहीं।
हम्म, हम्म, हम्म।
ध्यान रखिए, पूरे मन से किया जाने वाला काम स्वार्थपरक भी हो सकता है, लेकिन हृदय निर्मलता का प्रतीक है। आपने गौर किया, हृदय के लिए हार्ट शब्द का उपयोग करते हैं, हम भी हार्ट की जगह हृदय का उपयोग कर देते हैं।
हम्म।
फिर एक नया शब्द लेकर आते हैं, दिल।
हम्म।
तो ये दिल, हार्ट और हृदय में क्या अंतर है? हृदय का उपयोग क्या? हृदय आध्यात्मिक शब्द है। आपके निर्मल मन के भास को हृदय कहते हैं।
हम्म हम्म।
हृदय आपके हार्ट को नहीं कहते। हृदय अगाधु, अगाध, गहरा जो आपका मन है, जिसमें निर्मलता ही निर्मलता है।
हम्म।
जितने गहरे में चले जाएंगे पानी आपको उतना साफ मिलेगा, उथला हुआ नहीं, जो ऊपर दिखाई पड़ रहा है वो नहीं।
पानी।
तो वो प्रेरित भी कर रहे हैं कि जब भी आप अपनी लगन को पूरी तरीके से किसी कार्य में लगाएंगे तो वो कार्य अपने आप स्वयं न्यायोचित हो जाएगा।
हम्म। जी।
कार्य का न्यायोचित होना आवश्यक है और न्यायोचित कार्य की सबसे पहली विशेषता है कि आपकी संतुष्टि, कि आप स्वयं संतुष्ट हो रहे हैं उस कार्य से, उस कार्य को करते समय, जिसके लिए आप अंग्रेजी का शब्द उपयोग करते हैं सेल्फ सेटिस्फैक्शन।
हम्म। हम्म।
कृष्ण कभी विषाद में नहीं आए, राम कभी विषाद में नहीं आए, विवेकानंद कभी विषाद में नहीं आए, आचार्य शंकर कभी विषाद में नहीं आए।
हम्म। नहीं।
आचार्य शंकर असम गए कामरूप, तो जब कामरूप की यात्रा में वहां पहुंचे तो उन्होंने पांच मकार के विरुद्ध शंखनाद किया। पांच मकार वो जिसका उपयोग तथाकथित तांत्रिक कर रहे थे अपने विलासता के लिए, मुद्रा का उपयोग कर रहे थे, मांस का उपयोग कर रहे थे, मैथुन का उपयोग कर रहे थे, मदिरा का उपयोग कर रहे थे, मीन का उपयोग कर रहे थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कहा देवी किसी की बलि नहीं चाहती भाई, ये सब खटरा गया। शास्त्रार्थ हुआ, सबको पराजित कर दिया।
हम्म।
जब शास्त्रार्थ में सारे लोग पराजित हो गए तो वहां पर एक अविरल सनातनी शुद्ध पूजा होने लगी, एक वो धारा बह निकली। मां किसी का हिंसा थोड़ी चाहती, ये हिंसा आप अपने लिए करते हैं। मां मद्यपान नहीं करना चाहती, ये मदिरा आप चाहते हैं इसलिए करते हैं।
हम्म।
तो जब इस परिणति को उन्होंने परिवर्तित कर दिया तो वहां विद्यमान एक तांत्रिक ने छद्म रूप से इन पर अभिसार प्रयोग किया और अभिसार प्रयोग किया और इनको जो है वो भगंदर रोग हो गया आचार्य शंकर को। तो देवताओं ने देखा कि आचार्य शंकर शिव के अंश से आए हैं, तो उन्होंने अश्वनी कुमारों को उनके पास भेजा उनकी चिकित्सा के लिए, क्योंकि उनकी सेहत बिगड़ने लगी।
हम्म। हम्म।
तैंतीस वर्ष वो कुल रहे हैं संसार में, कई बार मृत्यु का आलिंगन उनने करना चाहा।
हम्म।
उनने पद्मनाभ को बुलाया, उसने कहा, उन्होंने तोटकाचार्य को बुलाया, उन्होंने कहा आप चलूं मैं, हो गया। तो उन्होंने जैसे ही देखा अश्विनी कुमार ने कहा आपके ऊपर अभिसार प्रयोग हुआ। अभिसार यानी मारण प्रयोग जो है वो सबसे बड़ा पाप है, घात लगाने की तरह है। उन्होंने कहा अच्छा है वो संतुष्ट होगा तो रहने दो। बोले पद्मनाभ ने कहा मैं प्रतिसार करता हूं, मैं इसके विरुद्ध जो है प्रयोग करता हूं, तो आप ठीक हो जाएंगे, जिसने आप पर प्रयोग किया है वो जो है उसका नाश हो जाएगा।
हम्म।
बोले ऐसा ना करो, लेकिन कर्तव्य पथ पर पूरे हृदय से चलना है ना।
हम्म।
पद्मनाभ नहीं मानते वहां गुरु आज्ञा।
हम्म।
उनके लिए ये आवश्यक है कि मैं अपने गुरु को कैसे जो है स्वस्थ करूं। तो पद्मनाभ जो है वहां प्रतिसार करते हैं और जिन्होंने उन पर ये मारण किया था उसकी मृत्यु होती है और आचार्य शंकर स्वस्थ हो जाते हैं। तो यहाँ पर दोनों ही प्रक्रियाएं अपनी जगह है। एक कर्तव्य पथ पर एकाग्र भाव से चला है, हृदय की निर्मलता से किया गया प्रत्येक कर्म पुण्यमय है, क्योंकि हृदय शब्द परोपकार का प्रतीक है, हृदय शब्द परहित का प्रतीक है, और मन शब्द, बुद्धि शब्द, इसमें पापमय आचरण भी हो सकता है, छद्म भी हो सकता है, छल भी हो सकता है।
हम्म। परोपकार का। जी जी।
तो आप इस छद्म छल से मुक्त रहें।
हम्म हम्म। हम्म।
आप देखिए, पूरे मन से कार्य कर रहा है दुर्योधन,
हम्म।
पूरी बुद्धि का उपयोग कर रहा है शकुनी, लेकिन पूरे हृदय से बैठे हुए हैं विदुर जी, पूरे हृदय से, और आधे हृदय से बैठे हुए हैं भीष्म पितामह।
हम्म। हम्म। हम्म।
दही खाऊं कि मही खाऊं, ध्यान रखिए।
हम्म हम्म हम्म।
और हृदय विहीन बैठे हुए हैं धृतराष्ट्र, जिन्होंने अपने हृदय को बिल्कुल सारे दरवाजे बंद करके रख दिए हैं, संकुचित हैं, इतने संकुचित हैं कि पांच गांव भी नहीं दे रहे हैं वो।
सही बात है।
तो आप करिए ना, आपके जीवन में बहुत सारे हमारे जो लोग हैं जो प्रयत्न करते हैं, कार्य करते हैं, वो इन कविता की पंक्तियों का आधार ले सकते हैं।
ठीक बात।
उनके प्रयत्न पूरे क्यों नहीं होते?
हम्म हम्म।
अब हम कर्म और कर्तव्य की ओर भी तो अपनी प्रक्रियाएं चिंतन में समझें कि आपका कर्म कर्तव्य क्यों नहीं बन पाता, क्योंकि उसमें एकाग्रता नहीं होता।
बिल्कुल ठीक बात।
आप उस पथ पर चलते हुए थोड़ा छोटा रास्ता ढूंढते हैं, शॉर्टकट ढूंढना चाहते हैं आप।
हम्म।
लाइन बड़ी हुई नहीं और आपको टिकट लेना है तो आप देखते हैं कि कोई है क्या पहचान वाला, तो मैं उससे कहूं।
हम्म हम्म हम्म।
आप अपने कर्तव्य का पालन नहीं करते। तो हमारे जीवन में आने वाली विकट समस्याएं और हमें कुसंग के कटकीले पथ पर ले जाने का कारण जो है वो हमारे हृदय की विशालता का अभाव है। आज घर घर संकुचित हृदय के लोग हो गए हैं।
बिल्कुल सही।
आज वो लोग जो हैं अपने हृदय को हृदय विहीन है, हृदय विहीन है। हमारे यहाँ तो बाबा तुलसी कहते हैं कि जिनका हृदय जो है पाषाण के कुलिस कठोर निठुर सोई छाती, और सुन हरि कृपा न जो हर साथी। हर्ष हमेशा हृदय में होता है, हर्ष आनंद का पर्याय है, और सुख और दुख दिल और मन में होते हैं। तो जहां पर सुख और दुख है वहां पाप और पुण्य है। जहां पर हृदय है वहां पाप पुण्य का चिंतन ही नहीं खत्म हो गया है, वहां एकाग्रता है, वो पूरे वेग से चलता है।
हम्म हम्म। बहुत सुंदर बात है, बहुत सुंदर बात है। तो बहुत ही सुंदर उत्तर मिला है कि मन और हृदय मन है जो पाप पुण्य के गणित में उलझता है, हृदय है जो समग्रता में चलता है। इसीलिए हरिवंश राय बच्चन जी ने कितनी गहन गंभीर बात की है। उन्होंने ये नहीं कहा कि पाप हो या पुण्य हो, कुछ भी किया नहीं मैंने आधे मन से। उन्होंने जो शब्द प्रयोग किया वो आधे हृदय से। हृदय दरअसल निर्मलता का प्रतीक है, वो सागर जितना गहरा है, आकाश की तरह अनंत विस्तार की छवि समेटे हुए है। इसीलिए जो भी बातें हमने हृदय से आत्मसात की होती हैं वो हम कभी भी अंतिम सांस छोड़ने के बाद भी शायद अगले जन्म की यात्राएं हैं, अगर सनातन परंपरा जो मानती है वहाँ तक वो जाती है। लेकिन मन की बातें हमेशा यही तय करती हैं कि ये अच्छा, ये बुरा, ये ठीक, ये खराब, ये पाप है, ये पुण्य है। और ऐसा गणित एक डरा हुआ मन ही कर सकता है, हृदय नहीं। डरा हुआ मन ही चाहता है कि उसे स्वर्ग मिले। डरा हुआ मन ही इसीलिए पुण्य करके जिधर से पुण्य किया नहीं उधर से गाना शुरू कर देता है कि वो उस धर्मशाला के लिए हमने आज पैंतीस हजार रुपये दे दिए हैं भैया, पचास बोरे सीमेंट भी भिजवा दी है, और अपना तो प्याऊ चलता है पिताजी के नाम पे हर सिंहस्थ में। ये वो डरे हुए मन है जो थोथा चना, माफ़ कीजिएगा, बाजे घना, ऐसा नहीं है, लेकिन पुण्य का असली स्वरूप वही है। मैं अभी जबलपुर में था पिछले सप्ताह, वहाँ एक परिवार के यहाँ सुबह ब्रेकफास्ट पर आमंत्रित था, एक पंजाबी परिवार है। उनकी पुत्रवधू ने मुझे बताया, जो खुद पैंसठ सत्तर बरस की हैं, कि उनके ससुर जी अगर बाहर कोई टेरता था तो एक बड़े बिजनेसमैन रहे, तो जेब में जितने पैसे होते थे वो दे देते थे। अगर वो कपड़े मांगता था तो जो वस्त्र धारण किए रहते थे वो दे देते थे। अगर किसी ने कहा चादर चाहिए तो जो बेडशीट बिछी है घर में वो दे देते थे। साहब ये मन से नहीं कर पाओगे आप, ये हृदय से ही होगा। मन तो कहेगा अभी बॉम्बे डाइंग की खरीदी है दिवाली पर, इसकी कीमत ही साहब चार हजार साढ़े चार हजार है। कह जी जी
यहाँ शरद जी, मैं आपको टोकूं कि बहुत सारे लोग हृदय को शब्द ढूंढते ना रहें, हृदय को एक और नाम भी है।
हम्म जी,
जब मन पूरा निर्मल हो जाता है तो उसको हृदय कहते हैं।
हाँ हाँ, वाह वाह, जी,
आप ध्यान रखिए, मतलब उसमें ये बात नहीं है कि हृदय को आप अध्यात्म में ढूंढने लगे कि भैया हृदय और मन में, ध्यान नहीं है।
हम्म, सही बात है। निर्मलता का पर्याय जब हो जाए तो हृदय है।
निर्मल मन मोहि अति मन भावा और मोह कपट छल छिद्र न भावा।
भावा छल छद छिद्र न भावा,
तो वहां कपट और छल जहां नहीं होता उस निर्मल मन को हृदय कहते हैं, और वहां ना पाप होता ना पुण्य होता।
वही हृदय है, हृदय कहते हैं ना पुण्य होता।
फिर हृदय हरसानी।
सही बात है। आखिर यही प्रश्न तो प्रभु श्री राम से बाली ने पूछा था कि आप तो लोक चिंतक हैं, हित के चिंतक हैं, तो छिप कर मेरे ऊपर बाण चलाते हुए आपको लज्जा नहीं आई, क्या ये धर्म है? तो राम का उत्तर था, जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि जो अपनी पुत्र वधू को, जो पुत्री के समान है, उसे कलुषित नेत्रों से देखता है और कलुषित भाव से जबरन उसके साथ उसको अपनी जीवन संगिनी बनाने की तरफ बढ़ता है, क्योंकि उसके छोटे भाई की पत्नी है, उसके साथ तुम धर्म की बात करते हो बाली। अब तो तुम महाप्रयाण के लिए चलो, मुक्ति की तरफ बढ़ चलो, ये कुतर्क मत करो। तो जहां दुविधा नहीं है, और जैसा डॉक्टर साहब ने कहा, जहां मन निर्मलता की सीमाओं से ऊपर उठकर हृदय बन चुका है, वहां पाप पुण्य कुछ नहीं है, वहां कर्तव्य परायणता है, वहां एक स्पष्ट रास्ता है कि जीवन ऐसे चलेगा, यहाँ समापन तक पहुंचेगा और ऐसे प्रभु मिलन के लिए आत्मा बढ़ चलेगी। बड़ा आनंद आया डॉक्टर साहब। अगले एपिसोड में एक और विषय लेकर उपस्थित होंगे। प्रणाम, नमस्कार।